Hey guys, good morning, welcome back to blog. तो आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो मैंने कुछ दिन पहले अभी एक वीडियो डाली थी ये वाली, जिसमें मैंने बोला था कि noida के रिलेटेड कोई भी अगर आपके क्वेश्चन हो तो उस कमेंट में पूछ सकते हो। तो आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट पूछा, लेकिन उनमें से कोई भी कोई कमेंट करके बाकी और भी वीडियोस के कोई कोई कमेंट जो मैंने मुझे लगा कि उसका जवाब मुझे देना चाहिए, जो कि आपको ज़रूरत होगा, उसके रिलेटेड मैंने इस Q & A video बनाई है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना, इसमें मैंने आपके सारे क्वेश्चन का पूरा जवाब दिया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन पिक करते हैं एक भाई का क्वेश्चन, भाई क्या ट्वेल्थ पास noida me job पा सकते हैं? तो देखो भाई, जितनी भी मैंने वीडियोस अभी तक बनाई हैं सारी noida के ऊपर ही बनाई जाता है जॉब के रिगार्डिंग कि noida me job मिलेगी नहीं मिलेगी। और जितने भी बी पी ओस वगैरह मैं बताता हूँ उसके ट्वेल्थ पास पे ही हायरिंग होती है। जितनी भी हायरिंग होती है वो noida में ट्वेल्थ पास पे ही होती है। बी पी ओस के अंदर जितनी भी हायरिंग हो रही है वो noida में ट्वेल्थ पास पे ही हो रही है। तो आप मेरे अगर हर एक वीडियो को चेकआउट करोगे कि हाँ भैया आपने जो वीडियोस बनाया है कहाँ बनाया है, तो मैंने noida के अंदर ही बनाया है। तो आप अगर ट्वेल्थ पास हो तो बी पी ओ के अंदर हायरिंग के लिए जा सकते हो। हर बी पी ओ जैसे tech mahindra हो गया, ienergizer हो गया, भारत हो गया, इन सब के अंदर हायरिंग होते रहती है हमेशा। तो वहाँ पे आप ट्वेल्थ पास में इजीली अप्लाई कर सकते हो। बाकी बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज भी है, फैक्ट्री वगैरह, जैसे हमने मदरसन वगैरह के बारे में बताया है, और बहुत बड़ी बड़ी मोबाइल की कंपनीज भी है, पैकिंग की कंपनीज भी है, उसमें भी ट्वेल्थ पास पे आपको हायरिंग मिल जाएगी। तो वहाँ पे इजीली आप अप्लाई कर सकते हो।
तो अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन भाई का है कि हेलो भैया, tech mahindra में सिलेक्टेड रिज्यूम सैंपल भेजिए प्लीज़।
तो देखो मेरा इंटरव्यू देने के लिए गया था मैं tech mahindra के अंदर, जैसा कि आप लोगों को पता है मैं tech mahindra के अंदर इंटरव्यू देने गया था और मेरा सिलेक्शन भी हो गया था। तो अगर मैं अपना रिज्यूम सेंड करूंगा या किसी का भी रिज्यूम, रिज्यूम आपको सिंपल बनाना है, बेसिक बनाना है, बी पी ओस के अंदर मैं उतना देखता नहीं है कोई कि रिज्यूम कैसा है, बस जो जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, जो भी आपने स्किल्स वगैरह सीखी है, मैं एक सैम्पल रिज्यूम के तौर पे आपको यहाँ पे साइड में कहीं पे दिखा दूंगा, वो देख लो। उस तरीके के रिज्यूम बना लो, कोई भी रिज्यूम बनाता हो, आपकी कम्युनिकेशन स्किल देखी जाती है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल कैसा है। अगर आपका कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा तो वहाँ पे आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। इसलिए अपने इंटरव्यू के क्वेश्चन आंसर को तैयारी करके जाओ, अपनी कम्युनिकेशन स्किल को पहले से बेटर कर जाओ, कम्युनिकेशन स्किल में और ज़्यादा टेस्ट की तैयारी कर लो, उसके बाद आप सिलेक्शन के लिए जाओ। तो रिज्यूम इसमें मैटर नहीं करता, सिंपल सा रिज्यूम बनाओगे सिलेक्शन आपका हो जाएगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी पढ़ते हैं। मेरा फ़ोन बंद हो गया इसमें, हाँ नहीं नहीं चालू है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई का, एक भाई का क्वेश्चन आया था आ, जो कि उन्होंने क्वेश्चन दिया है या आंसर दिया मुझे पता नहीं। वो बोल रहे कि भाई आ, बेकार है टेली परफॉर्मेंस, कोई मत आना यहाँ। तो देखो कंपनी बेकार नहीं होती, tele performance, tech mahindra, ienergizer, इसमें सौ लोग अगर काम करते हैं तो उसमें से बीस लोग बोलेंगे कि कंपनी बेकार है और अस्सी लोग बोलेंगे कि कंपनी अच्छी है। जिनको काम करने का मन नहीं रहता वहाँ पे कि हाँ कंपनी से काम से बोर हो जाते हैं, वो बोलते हैं कि कंपनी अच्छी नहीं है। तो इस वजह से कोई भी जो नया वैकेंसी के लिए आता है, ये मत देखा करो, कभी भी बुरे कमेंट पे मत जाया करो कि कंपनी बुरी है या अच्छी है। हर किसी के लिए कंपनी अच्छी होती है, अगर उसे सैलरी दे रही है, आठ दस घंटे का काम दे रही है, तो उसके लिए कंपनी अच्छी है। लेकिन वही काम किसी के लिए बुरा हो सकता है कि हाँ भाई मैं इससे ज़्यादा बेटर डिजर्व करता हूँ, तो उस कंपनी उसके लिए बेकार लगेगी। तो इस वजह से ऐसी बुरी कमेंट्स पे आपको ध्यान नहीं देना है। हर कंपनी अच्छी है, किसी भी कंपनी में आप ज्वाइनिंग लो, एक दो महीने काम करो, फिर अपनी दूसरी अपॉर्चुनिटी देखो, नई नई बड़ी बड़ी कंपनीज देखो और उसमें आप वैकेंसी के लिए जाओ। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो room के रिगार्डिंग होने वाला है, इसलिए मैं room और किचन के अंदर बैठ के बना रहा हूँ कि भाई आप लोगों के room के भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए। मतलब एक मैंने कुछ दिन पहले एक पीजी का वीडियो डाला था, जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर भाई ने बताया था कि भैया मुझे एक रूममेट की ज़रूरत है, तो पीजी के लिए कोई पार्टनर चाहिए। उस वीडियो पे इतने ज़्यादा कमेंट आता है कि भैया मुझे बता दो, मुझे बता दो।
तो एक चीज़ मैं आज ये क्लियर करना चाहता हूँ कि भाई वो पीजी पहले से ही बुक हो गया, वो भाई वहाँ से लोकेशन चेंज करके जा चुके हैं। तो उस पीजी के रिगार्डिंग अगर बोलोगे कि भैया मेरे को उसी पीजी में दिलवा दोगे तो नहीं मिल पाएगा। बाकी एक भाई का क्वेश्चन है, बहुत लंबा क्वेश्चन है, तीन लाइन का क्वेश्चन है, मैं बता देता हूँ। भाई noida में room में दिक्कत होती है, उस पर बनाओ प्लीज़ आप वीडियो, कहीं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता room पर। तो room के रिगार्डिंग एक वीडियो अभी कुछ दिन बाद ही आने वाली है, जिसमें मैं खुद जा गया था noida और noida जाकर room खोज के आया। एक बंदा जो कि बाहर बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश कहीं से भी अगर आ रहा है और नए नए room उसको कैसे खोजने हैं और कैसे पता करना है कि कितनी उसको मंथली हमें पे करनी है, उस रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाई है, जिसको वीडियो को जल्दी मैं ड्रॉप करूँगा, वो आप देखते रहना। बाकी room में कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। दूसरा इनका क्वेश्चन है कि और ये भी बताओ कि वहाँ पर room जो मिल जाएगा उसके बाद में बीपीओ नाइट शिफ्ट करने में कोई दिक्कत आती है एंट्री वगैरह में, रात के अगर दो तीन बजे हम आए तो ऑनर क्या दिक्कत करता है या मना करता है, इसकी कुछ प्रॉब्लम आती है क्या? तो देखो अगर आप room लेते हो तो कई कई लोकेशन पे क्या होता है कि वहाँ पे दो तीन बजे एंट्री अलाउ नहीं होती, लेकिन अगर आप उनको बता दोगे तो कई बार क्या होता है कि जो room होता है वो आपका मान लीजिए ग्राउंड फ्लोर पर होता है, तो वहाँ पर आपको एक की मिल जाती है जहाँ पर आप एंट्री कर सकते हो। और बहुत सारे रूम्स में क्या होता है कि बाहर का डोर लॉक नहीं किया जाता है, वो ओपन रहता है, बाकी आप अंदर के घर का डोर लॉक कर सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ पे हम दो या तीन बजे रात को भी आए तो हमारे यहाँ हमेशा खुला रहता है, क्योंकि नीचे मेन डोर हम कभी बंद नहीं करते, ऊपर के डोर को हम क्लोज कर लेते हैं। तो इस वजह से किसी किसी room में दिक्कत नहीं आती। लेकिन जब भी आप room के लिए जाओ कि सर मुझे room चाहिए या मुझे लोकेशन पे इस room पे room चाहिए, तो room मालिक से हमेशा क्लियर कर लो कि सर कभी-कभी मेरा नाइट शिफ्ट होता है, मैं दो तीन बजे भी एंट्री करूंगा तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं। अगर वो बोलते हैं प्रॉब्लम है तो वहाँ पे room मत लेना, अगर वो बोलते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है आपके हाथ में, आप कभी भी आ सकते हो, तो वहाँ पर आप कभी भी जा सकते हो। तीसरा जो इनका क्वेश्चन है कि और पीजी में भी नाइट शिफ्ट वालों को दिक्कत जा सकती है क्या आने में रात को, क्योंकि वहाँ अलग अलग रूल्स होते हैं। तो ये भी हो सकता है कई कई बार पीजी वाले लोग मना कर देते हैं वहाँ पे आने के लिए, लेकिन ज़्यादातर पीजी जहाँ मैंने noida में सुना, मेरे दोस्त जो रहते हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती, वो दो तीन चार बजे आते हैं क्योंकि वहाँ पे जॉब करने वाले ही लोग होते हैं, तो उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, वो ईजिली आ जा सकते हैं। तो आप पहले क्लियर कर लो room लेने से पहले कि वहाँ पे एंट्री अलाउ है या नहीं अलाउ है। तो अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नेक्स्ट क्वेश्चन एक भाई ने पूछा है, इनका नाम है एंड्रू म्यूजिक हिंदी, और इनका सबसे पहला तीन क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन इनका ये है कि noida में budget me room क्या मिल जाता है भैया? तो budget के room के अंदर मिल जाता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे खोजते हो। मैंने एक वीडियो बनाई है, जिस वीडियो का यहाँ पे मैं फोटो दिखा देता हूँ, लिंक भी दे दूंगा कमेंट सेक्शन में। तो उस वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि noida के किस एरिया में आपके budget का room मिलेगा, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग बी पी ओज़ के अंदर, I T के अंदर काम करते हैं, पंद्रह बीस हज़ार पच्चीस हज़ार की सैलरी रहती है, तो हम सोचते हैं कि तीन चार हज़ार के अंदर हमें अगर अच्छा room मिल जाएगा तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा है, और उसमें भी हम पार्टनरशिप में रहेंगे तो और भी ज़्यादा कम पड़ेगा। कभी भी आप ये देखो कि पहले अगर आप तीन चार हज़ार का room खोजते हो, खोजने के बाद अपने किसी फ्रेंड को या ऑफिस के किसी कलीग को पार्टनरशिप में रख लो, ताकि आपके लिए भी कम budget हो जाएगा, उसके लिए भी कम budget हो जाएगा। तो इस वजह से मैंने कई ऐसा एरिया बताया, खोरा कॉलोनी, सेक्टर बावन, बहुत सारे एरिया बताए जिसमें आपको budget me room मिल जाएगा noida के अंदर। तो ये चीज़ आप प्रेफर करना कि जो बस्ती वाला एरिया होता है उन सब एरिया को ज़्यादा ढूंढा करो, जिससे आपको ईजिली वहाँ पर जॉब मिल जाएगा। तो फिर इनका दूसरा क्वेश्चन है कि भैया noida me job मिल जाएगा। जॉब के रिगार्डिंग अभी मैंने इससे पहले वीडियो में बता दिया कि जो noida me job के रिगार्डिंग मैंने कई सारी वीडियो बनाई है, वो सारी आप चेकआउट कर लेना। अब मैं वीडियोज़ नहीं बनाऊंगा, जितनी भी वैकेंसी आती है सिर्फ उस पर वीडियो बना दूंगा कि यहाँ यहाँ पे वैकेंसी आ रही है। तीसरा जो क्वेश्चन है कि भैया noida में कॉस्ट ऑफ लिविंग कितना आता है, यानी कि एक पर्सन का खर्चा कितना आता होगा।
देखो वो उसके डिपेंड करता है कि वो किस लोकेशन पे, उस लोकेशन में क्या उसको room महंगा मिल रहा है, खाने पीने की चीज़ें महंगी मिल रही है, क्या होटल से खाना खा रहा तो वो महंगा पड़ रहा है, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है। मैं अगर पर्सनली बताऊं कि अगर मैं खुद रहने जाऊंगा noida में तो मेरा कितना खर्चा आएगा, तो noida में मेरा पाँच हज़ार से ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। तीन हज़ार अगर मैं room रेंट दूंगा तो दो हज़ार के अंदर मेरा खाना पीने का सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो इस तरीके से आपको budget के अंदर कटिंग करके चलना पड़ेगा। अगर आप सिंगल रह रहे हो तो पाँच हज़ार के अंदर आपका noida में खाना पीना रहना सारी चीज़ें हो जाएगी। मैं पर्सनल अपना बता रहा हूँ, बाकी हर किसी का ऊपर अपना अपना डिपेंड अलग करता है। देखो तो अब बाकी बचे हुए जितने भी क्वेश्चन हैं मैं एक बार में पिक कर ले रहा हूँ। बहुत सारे लोकेशन चेंजेस की वजह से आपको भी थोड़ा सा अलग लग रहा होगा, लेकिन अब मैं फाइनल क्वेश्चन जो है पिक कर लेता हूँ। एक भाई का क्वेश्चन ये था कि भाई टेन पास में आ, कोई बेस्ट जॉब सजेशन आप दो। तो देखो अगर noida या Ghaziabad दोनों जगह आप टेन पास जॉब करना चाहते हो तो ज़्यादातर जो जॉब मिलेगी वो कंपनीज और फैक्ट्रीज के अंदर में ही मिलेगी, क्योंकि ज़्यादातर जो वैकेंसीज अच्छी अच्छी कंपनी में बड़ी बड़ी बी पी ओज़ के अंदर में होता है वो ट्वेल्थ पास पे होता है, टेंथ पास में बी पी ओज़ में ज़्यादा वैकेंसीज नहीं आती है ब्रो। तो इस वजह से ज़्यादातर आपको फैक्ट्रीज वगैरह, जैसे कि मैंने मदरसन कंपनी के बारे में बताया था, और बहुत बार Ghaziabad में भी इतनी सारी फैक्ट्रीज वगैरह है साइट फोर के अंदर में, तो वहाँ पे आपको टेंथ पास में इजीली जॉब मिल जाएगी, तो वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। एक और क्वेश्चन है कि भैया भारत पे, भारत पे नहीं भारत बीपीओ बोलेंगे इनको, भारत बीपीओ प्रोसेस के अंदर कितनी सैलरी होती है और भाई क्या ट्रेनिंग डेज के अंदर भी सैलरी मिलती है क्या? तो आज से दो साल पहले मैंने भारत बीपीओ के अंदर मैं गया था इंटरव्यू देने के लिए और पूछने के लिए भी, तो उसने समय मुझे सैलरी जो उन्होंने बताई थी काफ़ी ज़्यादा कम बताई थी, वो कि आठ हज़ार सैलरी बताई थी। वहाँ पे रेलवे का प्रोसेस होता है जो कि वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। रेलवे का प्रोसेस है, आठ साढ़े आठ हज़ार के आसपास सैलरी है, शायद अभी बढ़ी हो तो मुझे उसके बारे में पता नहीं। और ट्रेनिंग डेज के अंदर में वो पैसा देते हैं, उन्होंने बताया था कि जितने दिन भी ट्रेनिंग होगी सात दिन या आठ दिन उसका पैसा वो देंगे, कितना देंगे वो नहीं बताया था, वो ट्रेनिंग के बाद में आपको बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, आ, राघव, इनका नाम है राघव, प्लीज़ टेल डिस्टेंस कितना है ienergizer से। तो देखो ienergizer का ये room के बारे में पूछ रहे हो जो मैंने पीजी वाला बोला रहा था सेक्टर बावन का, उसका डिस्टेंस कितना, ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ किलोमीटर होगा, जो कि आप पैदल या जो बैटरी रिक्शा होता है उससे आप डिस्टेंस कवर कर सकते हो। अगर पूछो आपकी मेट्रो से कितना दूर है, सेक्टर 59 मेट्रो से ienergizer की दूरी कितनी है, तो वो भी एक से दो किलोमीटर या ढाई किलोमीटर के आसपास होगा, जो कि आप पैदल डिस्टेंस कवर कर सकते हो। तो लास्ट जो क्वेश्चन इनका बचा हुआ है अभी, तो ये है कि भाई call center job में क्या पीएफ का कोई सिस्टम होता है? देखो आ, कॉल सेंटर में पीएफ होता है, पीएफ करता है आपका, ईएसआई करता है, दोनों चीज़ें होती हैं। कभी भी जब आप इंटरव्यू क्लियर कर लोगे, जब आपको एचआर सारी चीज़ें समझा रहे होंगे, तो वहाँ पर आपको एचआर वो भी बताएगा कि आपका इतना पीएफ कटेगा और इतने ईएसआई के पैसे कटेंगे जो कि सैलरी से कटने का, तो वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पे बता दिया जाए। और कई कई जगहों पे क्या होता है कि आप परमानेंट जब तक नहीं होते तब तक नहीं करता। जैसे बहुत सारी कंपनी मैंने ऐसी भी देखी है जहाँ पे छः महीने तीन महीने तक आप परमानेंट होकर काम नहीं करते, उस समय आपका पीएफ नहीं कटेगा, लेकिन जब आपका परमानेंट अकाउंट बन जाता तो उस समय पीएफ एसआई दोनों करता है। एंड लास्ट एक क्वेश्चन भाई का था कि भाई आप फ़ोन तो बंद हो गया। लास्ट एक क्वेश्चन भाई ने ये पूछा था, जो कि मैंने सोचा उसका रिप्लाई मैं आपको लास्ट में दे दूंगा। उसका क्वेश्चन ये था कि भैया रियल जॉब के बारे में बताओ,
बहुत सारे जगहों पर हमारे साथ में फ्रॉड हो रहा है, कहीं कंपनी पैसे मांग रही है, बहुत सारे लोग व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड करके हमसे पैसे मांग रहे हैं। तो कोई रियल कंपनी बताओ जहाँ पे हमारी वैकेंसी हो सकती है और हमें रियल जॉब मिल सकती है। तो देखो, सबसे पहले तो बी पी ओस के अंदर में जितनी भी कंपनी है सभी रियल है, कोई आपको पैसा नहीं मांगती है। तो मैं ज़्यादातर बोलूँगा कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज है जिनका नाम है उनके पास जाओ वैकेंसी करने के लिए, वहाँ पे जाओ। आप हायरिंग जब हो रही है तो वहाँ पे कोई भी आपसे पैसे नहीं लेता है। बाकी बी पी ओस के अंदर में कोई आपसे पैसा नहीं लेगा, वो रियल जॉब है। बाकी जितनी भी रियल जॉब है मैं अपने चैनल पर पोस्ट करता हूँ, तो आप वीडियोस पूरा देख सकते हो। तो ये थे हमारे क्वेश्चन। अभी बहुत सारे क्वेश्चन पड़े हुए हैं जिसका मैं आगे होने वाले पार्ट टू में रिप्लाई दूंगा। तो अभी उस क्वेश्चन, उस वीडियो के अंदर में noida के जो वीडियो है उस वीडियो पे जितने भी क्वेश्चन आप दोबारा पूछना चाहते हो पूछ लो। अगले नेक्स्ट पार्ट टू अगर मैं बनाऊंगा तो उसमें आपके सारे क्वेश्चन को मैं पिक कर लूँगा। तो इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।